यही मैंने कहा, अगर दोनों मिलके साथ कम कर रहे हैं तो एक के साथ एक और व्यक्ति में उनको मिला हुआ है क्षेत्र को देख रेख करने के लिए। पहले कई बार ये देखा गया है या आवाज़ें उठी है तो कई बार जायज़ भी थी और कई बार नाजायज़ भी इस चीज़ को यूज़ किया जाता है कि भी महिला के हस्बैंड हमें ज़्यादा प्रताड़ित कर रहे हैं, बोल रहे हैं, धमका रहे हैं। एक आध बार मारपीट का भी मामला हम लोगों ने सुना, तो वो सब चीज़ें गलत होती है, किसी चीज़ की एक्सेस गलत है। पर मेरा ये मेरा अपना पर्सनल मानना ये है कि हाँ, अगर महिला को जनता ने जिताया है तो महिला को रोटी बनवाते छोड़कर खुद पुरुष अगर बाहर जाते हैं तो वो गलत है। दोनों हस्बैंड वाइफ साथ निकलते हैं, अगर वो कदम से कदम मिला के अपनी पत्नी का साथ देता है काम कराने में तो वो अच्छी बात है।
नमस्कार, मैं हूं anant kaushik, आप देख रहे हैं breaking news delhi NCR। हम लोग इस वक्त मौजूद हैं दिल्ली के Dabri वार्ड में। हमारे साथ मौजूद हैं पार्षद tilotma choudhary। पार्षद पतियों का मामला गत दिनों उठा है। कई इलाकों में और कई वार्डों में इस तरह की आवाज़ें आई हैं कि जो महिलाएं पार्षद हैं उनके जो पति हैं वो काम करते हैं और जो महिला पार्षद हैं वो घरों पे रहती हैं। और तमाम जो अधिकारी हैं, तमाम जो कर्मचारी हैं, निगम के हों या फिर अन्य किसी डिपार्टमेंट के या फिर इलाके के तमाम जो लोग हों, वो इस तरह की आवाज़ें जो है वो उठाते हुए पाए गए हैं गत दिनों में। अभी हाल में एक वार्ड का मामला सुर्खियों में है, इसी पे तिलोत्तमा जी से बात करेंगे क्योंकि वो भी महिला पार्षद हैं। और ख़ास बात यह है कि इनके जो पति हैं वो कभी नहीं देखे गए, ख़ासतौर पे किसी सरकारी काम में किसी को टोकते हुए, किसी कर्मचारी से बात करते हुए या फिर कहें पब्लिक डोमेन में काम कराते हुए। स्वयं यही जाती हैं, एक आदर्श स्थापित कर चुकी है इस मामले में। तिलोत्तमा जी, बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा विश
तिलोत्तमा जी, एक बड़ा विषय है, आप स्वयं महिला पार्षद हैं, पूर्व में भी दो बार पार्षद रही और स्वयं आपको आगे बढ़ के लीड करते हुए देखा गया। आप हमेशा से खुद जाती हैं, खुद काम कराती हैं, अफसरों से खुद बात करती हैं। पति तो आपके भी हैं, वो क्यों नहीं जाते, क्यों नहीं देखे गए ग्राउंड पे?
ऐसा है, जब चाहते हैं कि महिलाएं भी आगे आएं और महिलाओं को मौका मिल रहा है अब की सरकार में प्रतिनिधित्व करने का, और महिला सक्षम है तभी जनता उनको वोट देती है, तो मेरे हिसाब से महिलाओं को अपना प्रतिनिधित्व खुद ही करना चाहिए, आगे आना चाहिए। हाँ, सपोर्ट अगर उनके हस्बैंड करते हैं किसी काम में तो वो गलत भी नहीं है, लेकिन जो मेन मुद्दे हैं उनसे खुद डील करना चाहिए। सब लोग सक्षम हैं और जनता ने उनको चुना है, तो इसीलिए चुना है क्योंकि वो जनता चाहती है, जनता जानती है कि जिस प्रतिनिधि को हम चुन रहे हैं वो हमारे कामों के लिए सक्षम है, हमारी आवाज़ उठाने के लिए सक्षम है, हमारे लिए फंड लाने के लिए सक्षम है। तो निश्चित रूप में जिस तरह महिलाओं को मजबूत करने के लिए महिलाओं को भागीदारी दी गई सरकार में, तो महिलाओं को अधिकार मिलना चाहिए आगे बढ़ के अपना काम कराने का।
tilotma जी, लगता है कि कहीं कुछ गलत है। अगर पार्षद पति काम कराते हैं तो एक तरह से एक जो पत्नी पार्षद है और पति अगर उनके साथ में लगते हैं तो व्यक्ति इलाके को दो लोग मिल जाते हैं काम कराने के लिए। अगर पार्षद महिला अवेलेबल नहीं है तब उनके पति अगर वहाँ काम कराते हैं तो जाहिर है कि व्यवस्थाएं सुचारू रहती हैं। नीतिगत तौर पर देखा जाए तो ये क्या ठीक निर्णय है, क्या ऐसा हो सकता है या उन लोगों को बैक में रह के महिला जो पार्षद है उन्हीं को काम करने देना चाहिए?
ऐसा है, बैक में रह के महिला को अगर काम करने देंगे तो निश्चित रूप में उसकी, उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और वो अच्छे से अपना काम कर पाएगी। और अगर हस्बैंड सपोर्ट भी करता है तो कोई गलत नहीं है, क्योंकि अगर मान लो बहुत सी समस्याएं ऐसी होती हैं जो महिलाओं को कहीं अकेले जाना पड़ता है, अगर हस्बैंड साथ जा रहा है और मिलके उसकी मदद कर रहा है तो इसमें कोई गलत नहीं है। पर हाँ, अगर महिला के बिहाफ पे वो किसी अफसरों को डांट डपट रहा है या उसके अधिकार का दुरुपयोग कर रहा है तो यहाँ मेरा कहना है कि वहाँ महिला को अपना अधिकार है, जिसको चुना गया है उसको अधिकार है। पर अगर हस्बैंड साथ देता है कि भी कहीं भी उसके कदम से कदम मिला के उसके साथ चल रहा है, उसके साथ जनता की समस्याओं को देख रहा है, सुन रहा है, उसको ले जा रहा है, तब कोई गलत नहीं है।
अधिकांश जो वार्ड हैं जहाँ पे इस तरह की आवाज़ें उठती रही हैं, वहाँ पे ख़ास तौर पे सफाई कर्मचारियों के द्वारा ये आवाज़ें अक्सर उठने देखने को मिली हैं कि उनके द्वारा ये आवाज़ें उठाई गई। क्या ऐसे में लगता है कि पार्षद पति को क्या ये कहने का अधिकार नहीं है कि क्या ये देखने का अधिकार नहीं है कि कहीं जो सफाई है मेरे इलाके में उसमें कमी तो नहीं आ रही, जो कर्मचारी हैं वो प्रॉपर काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और कहीं ना कहीं कर्मचारी इसका दुरुपयोग करते हैं कि भाई पति क्यों आया, महिला क्यों नहीं आई, या महिला पार्षद हमारे पास क्यों नहीं आई, वो हमसे क्यों नहीं पूछ रही, और इसका बेजा इस्तेमाल हो रहा है, ऐसा लगता है आपको?
ऐसा है, देखिए, काम अगर हस्बैंड देख के आ रहा है कि कहीं क्षेत्र में अच्छा काम नहीं हो रहा है या कहीं अनदेखी हो रही है, इसमें कोई गलत नहीं है। लेकिन अफसरों को डील करना, तो महिलाओं को लाने का अर्थ ही यही है कि महिलाओं को सक्षम बनाया जाए, महिलाओं को उनके अधिकार दिए जाएं। और अगर इस तरह सब कुछ उसको बैक डोर में करके, बैकफुट पे करके, घर में बिठा के, और अगर हस्बैंड अकेले करता है तो वो गलत है। अगर हस्बैंड अपनी वाइफ के साथ साथ मिलके फील्ड में उतर के उसका साथी बन के काम कर रहा है तो गलत नहीं है मेरे हिसाब से। तो तो एक सहयोग देना।
लेकिन मैम मैम अगर देखा जाए तो चूँकि जो पति है, पार्षद पति, वो तो आमतौर पे समाज के बीच में रहते हैं, जैसे पार्षद महिलाएं भी समाज के बीच में रहती हैं, आप तो स्वयं हमें हमेशा रहती हैं, तो जाहिर है कि उन लोगों को भी लोग टोकते होंगे, बोलते होंगे कि मेरी गली साफ़ नहीं हुई, ऐसे में कहीं ना कहीं वो लोग भी बोल दिया करते होंगे। तो इसमें मेरे ख्याल से बहुत बड़ा विषय भी नहीं है अगर वो बोलते हैं तो। हालांकि अभद्रता किसी से नहीं होनी चाहिए और किसी को बदतमीज़ी आप नहीं कर सकते।
हाँ जी, यही मैंने कहा, अगर दोनों मिलके साथ कम कर रहे हैं तो एक के साथ एक और व्यक्ति में उनको मिला हुआ है क्षेत्र को देख रेख करने के लिए, तो इसमें गलत नहीं है। पर हाँ, कई बार ऐसा हो जाता है कि हस्बैंड पहले कई बार ये देखा गया है या आवाज़ें उठी है तो कई बार जायज़ भी थी और कई बार नाजायज़ भी इस चीज़ को यूज़ किया जाता है कि भी महिला के हस्बैंड हमें ज़्यादा प्रताड़ित कर रहे हैं, बोल रहे हैं, धमका रहे हैं। एक आध बार मारपीट का भी मामला हम लोगों ने सुना। तो वो सब चीज़ें गलत होती हैं, किसी चीज़ की एक्सेस गलत है। पर मेरा ये, मेरा अपना पर्सनल मानना ये है कि हाँ, अगर महिला को जनता ने जिताया है तो महिला को रोटी बनवाते छोड़कर खुद पुरुष अगर बाहर जाते हैं तो वो गलत है। दोनों हस्बैंड वाइफ साथ निकलते हैं, अगर वो कदम से कदम मिला के अपनी पत्नी का साथ देता है काम कराने में तो वो अच्छी बात है।
मैंने आपको लगता है कि 50 परसेंट चूँकि रिजर्वेशन अगर महिलाओं को है निगम में खासतौर पे, तो उनको अधिकार मिलना चाहिए और वही लोगों को आगे रह के काम करना चाहिए।
हाँ, मेरा यही मानना है कि अगर सरकार ने कि ये सोच है कि महिलाओं को भी प्रतिनिधित्व का मौका मिलना चाहिए और अगर मिल रहा है उनको रिजर्वेशन में तो उनकी, उनको आगे फर्स्ट स्टेप पे होना बहुत ज़रूरी है।
वैसे आप चूँकि निगम में जुड़ी रही हैं, पार्षद पतियों को बोला क्या जाता है? मैंने एक बार सुना था जो डीसी हैं जोन के, वो पीपी कह रहे थे। पीपी की फुल फॉर्म पता है आपको क्या बोला?
नहीं, मुझे नहीं पता है। पार्षद पति?
हाँ, मेरे ख्याल से पार्षद पति वो लोग बुलाते हैं, तो मैंने उनको सुधारा था, मैंने आप इसको पार्षद पति की बजाय पार्षद प्रतिनिधि अगर करेंगे तो शायद ज़्यादा ठीक होगा।
ये ऐसा नहीं है, अब महिलाएं भी वैसे हम लोग अभी भी कल भी हमारे मेयर के हैं यहाँ मीटिंग थी तो सभी महिला पार्षदों ने भी अपने क्षेत्र की बातें उठाई और सब कुछ बोला। हालांकि उनके पति भी शामिल थे, वो लोग भी बोल रहे थे, लेकिन मेरे को लगता है जो महिलाएं जितनी जीत के आई हैं सब सक्षम हैं जनता की समस्याओं को जानने के लिए, समझने के लिए, उसकी आवाज़ उठाने के लिए। हाँ, लेकिन इसमें भी कोई गलत नहीं है कि अगर पति उनका साथ देता है, हर कदम पे सिविक सेंटर तक साथ जाता है, जोन तक साथ जाता है, अधिकारियों तक फाइल लेके साथ जाता है, क्षेत्र में दौरा करते समय अपनी पत्नी के साथ रहता है, तो ये चीज़ तो अच्छी है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। पर हाँ, जिसको मौका मिला है उसको बिल्कुल नहीं निकलने दो। कई जगह ऐसा भी होता था, पहले हमने देखा था कि पत्नियां सिर्फ हाउस में साइन करने आती थी और क्षेत्र में वो कभी नहीं निकलती थी और उनके हस्बैंड ही काम करते थे। तो ये चीज़ मुझे लगता है कि गलत है।
आपके पूर्व के जो टेन्योर रहे उसमें मुझे पता है कि कुछ महिला पार्षदें ऐसी चुनी जाती थी जो लगभग ना के बराबर पढ़ी लिखी होती थी, तो ऐसे में तो उनके पतियों को आगे रह के काम करवाना ही होगा, चूँकि उनको उनको उतना पता नहीं है, जानकारी नहीं है, पढ़ाई का अभाव है।
ऐसा है कि देखिए, अगर नहीं भी पढ़ी लिखी, अगर उसको आप क्षेत्र में भेजिएगा तो वो बहुत कुछ समझ जाती है, कम से कम जनता की समस्याओं को समझ के अपने पति को तो बता सकती है। तो उसमें भी मेरा मानना ये है कि पत्नी को बाहर निकालना चाहिए जनता के बीच में, ताकि वो महिलाओं की समस्या समझ सके। बहुत सी ऐसी क्षेत्र की समस्याएं होती हैं जो महिलाओं से ज़्यादा संबंधित होती है, क्योंकि हस्बैंड तो ऑफिस चले जाते हैं और जो जितनी समस्याएं फेस करती हैं वो महिलाएं करती हैं। शायद इसीलिए निगम में महिलाओं को फिफ्टी परसेंट दिया गया कि ताकि महिलाएं उनसे जुड़ के अपनी समस्याओं को ईजीली बता सकें और कोई महिला घर में भी आई है तो दूसरे को भी अनईजी फील नहीं होता कि भी कभी भी बिठा के दस लेडीज़ उसके साथ बात कर सकती हैं। और घर घर की समस्या होती है, कूड़े की है, लाइट की है, पानी की है, छोटी छोटी समस्याएं महिलाओं से जुड़ी हुई है, पेंशन से जुड़ी हुई है, तो महिलाएं अपनी बात को रख सकें। तो अगर अनपढ़ भी हो, कम भी पढ़ी लिखी हो, तो महिला को आगे करना चाहिए, करना चाहिए। जी।
तिलोत्तमा जी, एक लास्ट सवाल लेता हूँ, आपके जो पति हैं वो क्या करते हैं, वो क्यों नहीं दिखाई देते, और क्या आप लोगों ने पहले तय किया था कि नहीं मैं ही लीड करूँगी, मैं पार्षद चुनी जाऊँगी तो आप अपना काम करते रहिए?
मेरे पति जो हैं दिल्ली जल बोर्ड से रिटायर्ड हैं और उनको बागवानी का बहुत शौक़ है और शुरू से बहुत साल पहले से मैं सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में काम करती थी, तभी भी उन्होंने मुझे कभी इंटरफियर नहीं किया और आज जो मुझे पंद्रह साल ये मौका मिला है इसमें उनका बहुत बड़ा सहयोग है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को बैकफुट पे करके मुझे फ्रंट पे इतना मौका दिया कि मैं सारा काम कर सकूं। इसमें मैं उनका साथ मानती हूँ, सहयोग मानती हूँ कि मुझे उन्होंने मतलब अपने कामों के प्रति जिम्मेवारी कैसे की जाती है उस चीज़ का मौका दिया। और जब भी मैं सत्ता में आई सबसे पहले मुझे गाड़ी खरीद के ड्राइवर रख के साथ एक लड़का इंगेज करके कि भी ये तुम्हारे साथ रहेगा और तुम अपना काम स्वयं देखो। बैकफुट पे वो रहे, लेकिन उन्होंने हमेशा मुझे प्रेरित किया कि अगर जनता ने तुम्हें चुना है तो जनता के काम स्वयं देखो, तुम पढ़े लिखे हो और जनता के कामों को करो।
मैंने आपके कामकाज में किसी तरह कोई दखल नहीं देते कभी और न दिया है?
कभी दखल नहीं दिया। अगर उनको कोई कंप्लेंट आ जाती है या किसी गली की वहाँ पानी भरा हुआ है या वहाँ लाइट ख़राब है, क्योंकि कुछ लोग आते हैं उनसे मिलते हैं, तो वो नीचे फ़ोन पे बता देंगे ये ये कंप्लेंट्स है, इसको क्लियर करा दो, लेकिन फ्रंट पे जनता की समस्याओं को सुनने के लिए वो कभी आगे नहीं आते।
कभी अधिकारियों की बैठक लेते हो, उनको डांटते हो, ऐसा तो कुछ नहीं है?
कभी अधिकारियों से अगर मान सम्मान दिवाली दुवली में कोई आए तो नमस्ते कर लेते हैं, लेकिन वैसे कभी उन्होंने ऑफिशियल बात कोई नहीं की, क्षेत्र संबंधी बात कभी नहीं की। अफसरों।
बहुत बहुत शुभकामनाएं।
थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।
tilotma choudhary पार्षद Dabri वार्ड बताते हुए कि एक सुचिता राजनीति में होनी चाहिए और अगर 50 परसेंट आबादी के नाम पे महिलाओं को रिजर्वेशन मिलता है और उस रिजर्वेशन के आधार पर वो चुन के आती हैं, तब यकीनन उनको काम करने देने का मौका देना चाहिए। पतियों को बैक में रह के सहयोग करना चाहिए और हाँ, कभी आवश्यकता हो तो वो लोग साथ मिलें और साथ मिलके काम करें, लेकिन अकेले परहेज करें। जो महिला पार्षद हैं उनको ज़्यादा मौका दें। सहयोगी विजय त्यागी के साथ मैं anant kaushik।